हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Rk study पे। मैं हूं Ravindra Kumar. गाइज, पिछला क्लास में आपने देखा होगा कि हमने Linear के बारे में डिस्कस किया था कि Linear क्या होते हैं, Linear में जो पार्ट्स होते हैं, ठीक है, उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। Array, stack, queue, Linked-List के बारे में हमने पूरा डिस्कस कर लिया था, ठीक है। आपने पिछला क्लास देखा होगा तो उसमें हमने सारे डिस्कस कर लिए थे और हमने उसमें बताया थे लास्ट में कि हमने जो हमारा Non-Linear है उसमें दो पार्ट्स होते हैं, एक तो Tree और Graph। तो आज उसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये Tree क्या होते हैं और Graph क्या होते हैं, ठीक है। ये किस तरह से बनते हैं, किस तरह से दिखते हैं, किस तरह से वर्क करते हैं, इसकी डिफिनेशन आज हम लोग समझेंगे, ठीक है। टॉपिक बाई टॉपिक समझेंगे। Then इसके बाद फिर हम लोग क्लास को जो चैप्टर वाइज है वो हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो गाइस, सबसे पहले इसका थोड़ा सा जो डिफिनेशन है वो समझते हैं। यहाँ पे जो Tree है हमारा, Tree एक हियरार्किकल Data Structure होता है। हियरार्किकल का, का मैं कहने का मतलब यहाँ पे है कि जो हमारा डाटा है, ठीक है, कुछ इस तरह से स्टोर किया जाता है, ठीक है, कुछ इस तरह से स्टोर किए जाते हैं इसके डाटा को, माने ऊपर से नीचे की ओर। तो यहाँ पे इसका कहने का मतलब ये है, जो हियरार्किकल है इसकी जो Data Structure होता है आप सभी को डी बी एम एस में पढ़ देखने को मिलेगा। इसका नाम जो है हियरार्किकल जो है ये आपको डी बी एम एस में पढ़ने को मिलेगा फोर्थ सेमेस्टर में, ठीक है। ये थर्ड सेमेस्टर है तो इसमें आप सभी का नाम आ चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। Tree एक हियरार्किकल Data Structure होता है जो कि इंफॉर्मेशन या डाटा को हियरार्किकल यानी श्रेणी क्रम में, ठीक है, श्रेणी क्रम के तरीके से उसको क्या करता है, डाटा को स्टोर करता है, जो हम हमने आप सभी को अभी जस्ट लाइक बताया, ठीक है। एक के एक बाद यहाँ पे श्रेणी क्रम में इस तरह से डाटा को स्टोर करता है, ठीक है। अभी इसके बारे में पूरा आपको डिटेल बता रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे, अगला जो यहाँ पे पॉइंट है वो कह रहा है कि Tree नोड्स का एक समूह होता है जिनमें सामान्यतः हियरार्किकल रिलेशनशिप होती है। कैसी होती है? हियरार्किकल माने कि श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम बोल सकते हैं या श्रेणीबद्ध, अ, जो उसकी रिलेशन होती है, ठीक है। दूसरा पे यहाँ पे कह रहा है कि Tree एक Non-Linear Data Structure होता है, जो आप सभी को पता है, जो अभी हमने अब तुरंत बताया कि जो हमारा Tree होता है वो Non-Linear Data Structure होते हैं। अगला है हमारा कि Tree में पेरेंट्स चाइल्ड रिलेशनशिप होती है। क्या होती है? Tree में पेरेंट्स चाइल्ड रिलेशनशिप होती है। अभी सब आपको फिगर के माध्यम से दिखाएंगे, थोड़ा सा डिफिनेशन जो है इसका समझते चलिए। और क्या कह रहा है कि Tree के प्रत्येक डाटा आइटम को हम नोड्स कहते हैं। Tree के प्रत्येक डाटा आइटम को क्या कहते हैं? नोड कहते हैं। यानी जो ऊपर का भाग है या फिर जो ये भाग हमारा जो निकल रहा है, ठीक है, ये जो हमारा ये निकल रहे हैं, ये सब क्या कहलाएंगे? ये हमारे नोड्स कहलाएंगे, ठीक है। अगला कह रहा है कि Tree में जो सबसे ऊपर वाला नोड्स होता है उसे हम रूट नोड भी कहते हैं। यानी जो सबसे पहले हमने ये बनाए थे इसको हम लोग रूट नोड कहते हैं, ठीक है। ये रूट नोड कहलाता है जो सबसे ऊपर का भाग होता है। अगला यहाँ पे कहा जा रहा है कि Tree में Tree में जो सबसे ऊपर वाला नोड होता है उसे हम रूट नोड कहते हैं, ये तो हमने पढ़ा दिया। आगे यहाँ पे कह रहा है कि एक नोड का अधिकतम एक ही पेरेंट्स हो सकता है, लेकिन रूट नोड का कोई पेरेंट्स नहीं होता। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो हमारा एक नोड होता है, जो नोड होता है उसके अधिकतम एक पेरेंट्स हो सकते हैं, लेकिन जो हमारा रूट नोड होता है उसके पेरेंट्स नहीं होते। इसका कहने का मतलब क्या है, ध्यान से समझिएगा। ये मान लीजिए हमारा Tree है, ठीक है। अब यहाँ पे ये कह रहा है कि एक नोड का अधिकतम एक ही पेरेंट्स हो सकते हैं, जैसे कि ये हमारा ये चाइल्ड कहलाएगा। क्या कहलाएगा? चाइल्ड कहलाएगा, ठीक है। ये हमारा चाइल्ड कहलाएगा। तो ये हमारा जो ऊपर का रूट नोड है, ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा? पेरेंट्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पेरेंट्स हो जाएगा। तो यहाँ पे वही कहा जा रहा है कि एक नोड का अधिकतम एक ही पेरेंट्स हो सकते हैं, माने इन दो चाइल्ड का एक पेरेंट्स हो सकते हैं, लेकिन कह रहा है कि रूट नोड का कोई पेरेंट्स नहीं होता, यानी ये रूट नोड जो है आपका ऊपर का, इसका कोई पेरेंट्स नहीं होता है, क्योंकि ये इसकी शुरुआत है, यानी इसी को हम लोग पेरेंट्स बोल सकते हैं। जो इसकी शुरुआत है वही हमारा पेरेंट्स हो सकता है। आगे यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक Tree में प्रत्येक नोड का शून्य या ज़्यादा चाइल्ड हो सकते हैं। एक Tree में प्रत्येक नोड का शून्य या ज़्यादा चाइल्ड हो सकते हैं, इस बात को समझेंगे। अगला यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऐसे नोड्स जिनके एक भी चाइल्ड नोड्स नहीं होते हैं, ऐसा नोड्स जिनके एक भी चाइल्ड नोड्स नहीं होते हैं, उनके जो लीफ होते हैं, लीफ नोड जिसको बोलते हैं, वो टर्मिनल नोड कहलाते हैं, ठीक है। अगला यहाँ पे कहा जा रहा है कि वैसे तो Tree हमेशा ऊपर की ओर बढ़ता है, लेकिन Data Structure का Tree हमेशा नीचे की ओर बढ़ता है। कहने का मतलब है कि जो हमारा Tree है, जो अगर हम लोग जनरली बात करें, अगर Tree का अगर हम लोग जनरली बात करें, ठीक है, तो ये ऊपर की ओर बढ़ता है अगर आप देखते होंगे तो। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि जो हमारा Data Structure का जो Tree होता है वो नीचे की ओर बढ़ता है। कैसे? नीचे की ओर इस तरह से बढ़ता है, ये हमारा Tree होता है, ठीक है, Data Structure में। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आप सभी को जानना चाहिए। अब यहाँ से आप सभी को हर एक चीज़ पता चल जाएगा। ये है आपका Data Structure में Tree का फिगर है, जो आप सभी को यहाँ पे देख सकते हैं। जो ए लिखा है ये हम कहते हैं इसको रूट नेट, रूट नोड, जिसको हम लोग पेरेंट्स के नाम पे से भी जानते हैं। ये जो लाइन खींचा गया है इसको हम लोग एज के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? एज के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो ये नंबर दिख रहे हैं, जो लास्ट में ये जो दिख रहे हैं, इसको लीफ नोड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लीफ नोड कहते हैं। और यहाँ पे एक बात और है जो कि इसके लास्ट में या ये जो है ये इसे हम लोग बोलते हैं चाइल्ड नोड। क्या बोलते हैं? चाइल्ड नोड बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे दिखा रहा है कि ये जो हमारा है ये हमारा पेरेंट्स हो सकता है, यानी जिसके चाइल्ड होंगे उसके पेरेंट्स हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये इसके कितने चाइल्ड हैं? वन टू थ्री, ठीक है। तो इसके देखिए यहाँ पे चाइल्ड है तो इसका ये पेरेंट्स नोड कहलाएगा, ठीक है।
और यहाँ के जो इसके ऊपर के भाग है इसको हम लोग सब Tree भी बोल सकते हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मेन मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पे समझ लीजिए कि सबसे पहले किसको हम लोग रूट नोड भी बोल सकते हैं, पेरेंट्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट है, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये पेरेंट्स हो गया, ठीक है, ये इसका पेरेंट्स हो गया। अब यहाँ पे चाइल्ड जो है, चाइल्ड हमारा इसके जो नीचे का भाग है वो हमारा चाइल्ड होता है, ठीक है। यहाँ पे लीफ नोड और जो एज है हमारा ये वन टू थ्री फोर ये आपका एज होता है। तो ये आप इसे गिन कर लिख सकते हैं कि इसके कितने एज हैं। तो इस तरह से कुछ आपका Tree बनता है। आप जब चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो आपको वहाँ से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा आता है ग्राफ। अब देखिए Tree तो हमने जान लिया कि क्या-क्या होते हैं, कैसे होते हैं, थोड़ा सा बेसिकली उसका डेफिनेशन भी समझ लिया। अब हम लोग ग्राफ के बारे में डिस्कस करते हैं। तो ग्राफ एक Non-primitive, यानी अभी हमने बताया ही है कि जो ग्राफ और Tree होते हैं वो दोनों non primitive linear, non linear data structure होते हैं। तो ग्राफ भी वही होगा कि non primitive, non linear data structure होगा। ग्राफ एक वर्टेक्स मतलब वर्टेक्स नोड का एक समूह होता है। अभी हम आप सभी को बताएंगे कि ये वर्टेक्स कैसे होता है। वर्टेक्स का एक समूह होता है जो एक दूसरे वर्टेक्स के साथ जुड़ा रहता है और दो वर्टेक्स के मध्य कनेक्टेड रहते हैं, जो हम एज कहते हैं उसको, ठीक है। अब ये कैसे फिगर के माध्यम से इसको भी हम लोग समझेंगे। एज दो नोड्स के मध्य कम्युनिकेट की मतलब कम्युनिकेशन का लिंक की तरह वर्क करता है। अब ये कैसे वर्क करता है चलिए आप सभी को समझाते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं फिगर के माध्यम से कि ये हमारा ग्राफ बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, थ्री है, फोर है। इसको चाहे आप जिस तरह बना सकते हैं, one two three four five किसी भी तरह से बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये जो हमारा, अ, रूट नोड बोल सकते हैं, ये रूट नोड बोल सकते हैं, ठीक है, ये जो चाइल्ड बोल सकते हैं इसको। तो यहाँ कह रहा है कि ये जो इसके बीच की जो स-, नम, अ, बीच की जो ये गैपिंग है, ठीक है, ये जो आपका डैश दिख रहा है इसको हम लोग एज बोलते हैं। जो Tree में भी आप सभी को दिखाए थे हमने कि जो ये ऐसे लगा है तो ये काउंट करेंगे हम लोग तो इसमें कितने एज हो गए, दो एज हो गए। तो उसी तरह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये जो यहाँ पे वन टू थ्री फोर ये जो आपकी लाइनिंग की गई है, ठीक है, जो रूट नोड या नोड से जो लाइनिंग की गई है उसके बीच में जो है उसको हम लोग एज कहते हैं, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे देख सकते हैं कि अब यहाँ से यहाँ के बीच में जो, आ, इसकी गैपिंग है, ठीक है, इसको हम लोग कस-, क्या कहते हैं, वर्टिक्स कहते हैं, ठीक है। तो आपको इस तरह से इसको समझना है। यदि एक दूसरे के साथ यदि कनेक्टेड हैं, ठीक है, यदि एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं तो उसको हम लोग वर्टिक्स कहते हैं और उसी को हम लोग क्या कहते हैं, जो एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं एज कहते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे वन से जीरो से वन कनेक्टेड है, फिर वन से टू कनेक्टेड है, फिर थ्री कनेक्टेड है, फोर कनेक्टेड है, तो ये आपका वर्टिक्स हो गए। और ये जो आपके आ, यहाँ पे कनेक्टेड जो लाइन खींची गई है इसको हम लोग एज के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आपको ग्राफ कुछ इस तरह से बनते हैं। Tree हमने बता दिए कि Tree आपका कैसे बनता है, इस तरह से बनता है, जो हमने आपको फिगर के माध्यम से भी दिखा दिए, ठीक है। तो इस तरह से कुछ Tree बनते हैं। तो ये रहा आपका Tree और ग्राफ, ठीक है। अब ग्राफ के बारे में थोड़ा और कुछ जानते हैं, इसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। ग्राफ कई प्रकार से बनते हैं, लेकिन थोड़ा सा भी उसके बारे में समझते हैं। ग्राफ एक non primitive linear data structure होता है। ग्राफ एक वर्टिक्स मतलब वर्टिक्स का समूह होता है। एक वर्टिक्स दूसरे वर्टिक्स के साथ जुड़ा रहता है, जो दो वर्टिक्स के मध्य कनेक्ट को हम एज कहते हैं। एज दो नोड्स के मध्य एक कम्युनिकेशन लिंक की तरह वर्क करता है, जो आप सभी को हमने दिखा दिए, ठीक है। फिगर के माध्यम से यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्राफ जो वर्टिक वर्टिक्स है हमारा, ठीक है, और एज का समूह होता है, वर्टिक्स और एज का समूह होता है। यहाँ पे कह रहा है कि we vertex का समूह होता है और ई जो है एज का समूह होता है, यानी ई को हम लोग एज बोल सकते हैं और वी को हम लोग वर्टिक्स बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है कि वर्टिक्स और एज क्या होते हैं, यहाँ से आपको क्लियर आउट हो जाएगा। यहाँ पे वी दिया है नहीं, वर्टिक्स दिया गया है, ए बी सी डी, यानी जो हमारा ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, ठीक है, ये हमारा क्या कहलाएगा, वर्टिक्स कहलाएगा। और ये जो गैपिंग है ना बीच में, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, इसी को हम लोग एज कहते हैं। तो इसको अगर हम लोग सिंपली दर्शाने के लिए, जैसे कि अगर पूछा जाए कि इसमें एज कितने हैं, तो सबसे पहले तुम ए, आ, सबसे पहले आप ए और बी के बीच में जो ए के बी, इसको दर्शाने के लिए, सबसे पहले दर्शाने के लिए, ठीक है, ए और बी को लिखेंगे, यानी ए कामा बी, यानी एक ये हो गया। इसके बाद फिर हमको बी कामा ई दिखाना पड़ेगा, ठीक है, या ए जो जो बीच में होगा, जैसे ए कामा सी, यानी ये वाला आ गया, ये कम, ए कामा डी दिखाएंगे, यानी ये पार्ट आ गया। तो ये जो पार्ट हो गए ये एज हो गए, और यहाँ पे जो नंबरिंग बाई है A B C D E F G जो भी है, ये हमारा वर्टिक्स हो गया। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि वर्टिक्स और एज क्या होते हैं, क्योंकि इन्हीं का जो ग्रुपिंग होती है, ठीक है, इन्हीं का जो सम्मेलन होता है, समूह होता है, वही हमारा ग्राफ कहलाता है। सिंपल सी बात, आप परिभाषा भी इस तरह से लिख सकते हैं कि यह वर्टिक्स और एज का समूह होता है, ठीक है। वर्टिक्स क्या होते हैं, एज क्या होते हैं, आई होप कि इस फिगर के माध्यम से आप समझ गए होंगे। एक बार फिर से बता दे रहे हैं, ये जो A B C D counting की गई है ये हमारा वर्टिक्स है, और इसके बीच का जो लाइनिंग है ये हमारा क्या कहलाता है, एज कहलाता है, ठीक है। इसके कुछ पार्ट्स होते हैं जो आप सभी को यहाँ पे हम डायरेक्ट बता दे रहे हैं, क्योंकि इसकी डिटेल्स आपको चैप्टर वाइज ही पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। तो इनके कुछ प्रकार होते हैं। सबसे पहले डायरेक्ट ग्राफ मिलता है। डायरेक्ट ग्राफ के अंतर्गत में हम लोग दो टाइप के पढ़ेंगे, पहला तो इनडायरेक्ट ग्राफ और डायरेक्ट ग्राफ। डायरेक्ट ग्राफ में यहाँ पे देखिए जो इसके वर्टिक्स है टू में गया है, ठीक है, यहाँ पे थ्री में गया है, यहाँ से भी गया है, ठीक है। अब अगर अनडायरेक्ट ग्राफ की बात करें हम लोग तो यहाँ पे अनडायरेक्ट ग्राफ में इसमें कोई डायरेक्शन नहीं होती है और डायरेक्शन डायरेक्ट ग्राफ में इसमें डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो ये रहा आपका ग्राफ जो डायरेक्ट और अनडायरेक्ट है। अब यहाँ पे आपका अनडायरेक्ट ग्राफ और डायरेक्ट ग्राफ क्या होता है इस सब के बारे में, ठीक है। Weighted graph, non weighted graph ये होते हैं इनके जो पार्ट्स हैं। वेटेड ग्राफ क्या होते हैं, नॉन वेटेड ग्राफ क्या होते हैं, तो जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो सारे सारे आप सभी को वहाँ पे बताया जाता है। अब इम्पोर्टेंट दो चीज़ें थी जो हमने आप सभी को प्रोवाइड करा दिया कि आ, आ, दो चीज़ें इसमें हमने बता दी है, ग्राफ और Tree क्या होते हैं, ठीक है। ग्राफ कैसे बनता है, Tree कैसे बनता है, ये सारे के सारे हमने बता दिए। तो आप लोग यहाँ से डिफिनीसन जो है वो आप सभी को पता चल गया होगा, क्योंकि इसी को आप सभी को आगे पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि इससे ज़्यादा आपके फर्स्ट चैप्टर में नहीं है, जितना था हमने बता दिए हैं। अब हम लोग जो एक हमारा Primitive से इंटीजर, फ्लोट, ठीक है, करेक्टर, पॉइंटर जो बचे हैं उनके थोड़े से बारे में बताने थे, हमने बताए थे, तो उसकी एक लास्ट क्लास कल होगी। इसके बाद फिर ये पूरा समाप्त हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट लेसन आपका समाप्त हो जाएगा, फिर हम लोग सेकेंड लेसन से स्टार्ट करेंगे। I hope कि आप पूरा का पूरा चीज़, जितने चीज़ हमने ग्राफ और Tree के बारे में बताया, आपने समझ गया होगा। तो गाइज बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।